हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुखु ने शनिवार को स्पष्ट किया कि सरकार का किसी भी सरकारी कार्यालय को रुशती कम करने के लिए राज्य की राजधानी शिमला से किसी अन्य स्थान पर स्थानांतरित करने का कोई इरादा नहीं है। विधानसभा में कांग्रेस नेता केवल सिंह पठानिया के एक प्रश्न के जवाब में मुख्यमंत्री ने यह पुष्टि की कि सरकार ने इस मामले में कोई भी निर्णय नहीं लिया है और न किसी विभाग से किसी प्रकार की सुझाव प्राप्त हुआ है। पठानिया का सवाल इस पर केंद्रित था कि क्या सरकार रुशती के मुद्दे और मानसून के संबंध में शिमला से कुछ कार्यालयों को स्थानांतरित करने का विचार कर रही है और जीवन और संपत्ति के हानि के चिंता के बावजूद। कांग्रेस नेता राजेंद्र राणा के एक और प्रश्न का उत्तर देते हुए सुखु ने साइबर अपराध में वृद्धि की जानकारी दी। मासिक औसत में आठ नए मामले आ रहे हैं और इस साल के जनवरी एक से अगस्त 31 तक कुल उनचास मामले दर्ज किए गए हैं। साइबर अपराध को नियंत्रित करने के लिए सरकार की प्रतिबद्धता को महत्वपूर्ण बताते हुए सुखु ने बताया कि सरकार ने शिमला, मंडी और धर्मशाला क्षेत्र में साइबर पुलिस स्टेशन स्थापित किए हैं और एक साइबर अपराध हेल्पलाइन नंबर 1930 की शुरुआत की है। मुख्यमंत्री ने स्कूलों और कॉलेजों में साइबर अपराध के बारे में जागरूकता कार्यक्रम चलाने के बारे में भी बताया।